हाई एवरिवान आज आपको मैं बताने वाली हूँ कि आप बचा हुआ चावल को रियूस करते हुए बहुत ही टेस्टी इडली कैसे बना सकते हैं तो सबसे पहले आपको लेना है बचा हुआ चावल जिसको आपको एक फाइन पेस्ट में पीस लेना है कुछ इस तरह से और उसके बाद में आपको इसको मिलाना है इसके अंदर या तो रवा या तो उपमा रवा जो भी आपके पास अवैलेबल है क्वानडिटी सेम होनी जाइए मतलब जितनी आपने चावल की क्वानडिटी ले हैं उतनी आपको रवा की क्वानडिटी लेनी है तो पहले आप अच्छी तरह इसको धोलीजिए जब actually idli बनाते हैं, क्योंकि यहां पर हम instant idli बना रहे हैं, तो इसलिए आपको वो जो काम रात में होने वालाता है, वो दही से हो जाता है यहां पूरा, तो यहां पर मैंने करीबन एक कटोरी जो है, दही आड करी है, और उसको भी अच्छी तरह mix कर लेना है, फिर आपको same texture वैसे आजाएगा जैसा आपका idli batter होता है, अब मैं डाल रहे हूँ इसमें स्वाद अनुसार नमक, अब इसको आपको rest करने के लिए 20 मिनिट तक रख देना है, आदा गंदा भी रख सकते हो, कोई problem नहीं है, अगर आपके पास इनो है, इनो डाले, अगर इनो नहीं है, तो आप baking soda भी डाल सकते, इस से जो है, जब हम idli बनाएंगे, तो उसमें जो fullन होती है, जो fluffiness होता है, वो आ जाएगा, तो अब मैंने ले लिया है, बरतन idli का, और उसको जो है, आप पहले अच्छी तरह धो लीजिए, और उसमें लगा लीजिए, थोड़ा सा oil भी, और पहले किया है, उसको इसमें डाल देना है, और इस तरह से मैं सारी plates इसमें लगा दे रही हूँ, तो देखा न, आपने वैसे बहुत simple procedure, जिसने आज तक जिंदगी में idli नहीं बनाई है, वो इस वीडियो को देखके पका try ज़रूर करना, and you will love this, and break wash में आगए वे आखके पास कुछ हो नहीं available, यह तो instant बनने वाल है, तो सीखना बहुत ज़रूरी है, तो ग्यास पर मैंने इसको रदी आए, and 15-20 मिंट के लिए पकाया है, उसके बाद चेक करना है, कि हाथ पे तो नहीं चिपक रहा है, अगर चिपकता है, तो थो काने का मन जब फिर से करता है, तो जाग जाती है, तो लग रही है कि नहीं, and देखे कितनी softly, यहाँ पर मैंने इसका पीस तोड़ा है, तो अगर आपको यह रसिपी पसंद आई है, तो प्लीज लाइक चिपकाड आलो आस तो, and शेर पका पका करो, and सब्सक्राइब करो,